तो दोस्तों, अगर आप भी अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के विंडो अपडेट की समस्या को लेकर परेशान हैं तो दोस्तों मैं आपको ट्रिक बताऊँगा। आपको ये ट्रिक कर लेनी है, आपको ये सेटिंग करनी है जिससे आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में विंडो अपडेट नहीं होगी। तो दोस्तों चलते हैं कंप्यूटर की तरफ।
दोस्तों सबसे पहले अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में आपको ये सेटिंग कर लेनी है। अगर आपको अपने लैपटॉप या कंप्यूटर दोस्तों आपका लैपटॉप हैंग हो रहा है या आपकी अपडेटिंग में समस्या आ रही है दोस्तों, आपका लैपटॉप अपडेट होने के बाद चल नहीं पाता, हैंग होता है या बहुत सारा नेट आपका लग रहा है, आप परेशान हो गए हो, तो दोस्तों ये ट्रिक मैं बताऊंगा। आपको अपने लैपटॉप या कंप्यूटर को window plus R run box open कर लेना है। रन बॉक्स ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप करना है G P G P edit E D I T edit dot M S C, यहाँ पर ये टाइप करना है, ओके करना है। ओके करने के बाद दोस्तों ये आपकी जो लोकल कंप्यूटर पॉलिसी है आपकी खुल के आ जाएगी। यहाँ पर आपको ये बड़ा कर लेना है। यहाँ पर आपको जो यूज़र कॉन्फ़िगरेशन लिखा आ रहा है यहाँ पर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पल, यहाँ पर भी आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो ऑल सेटिंग लिखा आ रहा है यहाँ पर आपको ऑल सेटिंग पर डब, डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके कंप्यूटर विंडो 10 11 की आपकी सारी अपडेट सेटिंग खुल के आ जाएंगी। यहाँ पर आपको स्क्रॉल करते जाना है नीचे की तरफ, यहाँ पर आपको नीचे की तरफ यहाँ पर आपको विंडो अपडेट को सर्च कर लेना है। विंडो अपडेट को सर्च कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों ये आ गया है, यहाँ पर विंडो अपडेट ऑटोमेटिक अपडेट, यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर एडिट करना है। एडिट करने के बाद यहाँ पर आपको ये सेटिंग है, यहाँ पर आपको नोट कॉन्फ़िगर एनेबल डिसेबल, यहाँ पर आपको डिसेबल करना है। डिसेबल करने के बाद यहाँ पर नीचे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद यहाँ पर ओके करना है। दोस्तों ये आपका ऑटोमेटिक अपडेट यहाँ पर आपका बंद हो चुका है। दोस्तों अब चलते हैं दूसरी सेटिंग की तरफ। दूसरी सेटिंग में हमें आपको यहाँ पर रन बॉक्स में टाइप करना है सर्विस, सर्विस। जैसे ही आप सर्विस को टाइप करोगे यहाँ पर आपका सर्विस आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पर आपकी सर्विस लोकल, यहाँ पर आपकी सारी सर्विसें ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पर ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको बड़ा कर लेना है। यहाँ पर आपको विंडो अपडेट, विंडो अपडेट की सेटिंग को ढूंढ लेना है। यहाँ पर window automatic update, window window update, यहाँ पर ये विंडो अपडेट आ गया। यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्रॉपर्टीज को खोलना है। प्रॉपर्टीज खोलने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो ये आपका लिखा आ रहा है मैनुअल, यहाँ पर आपको डिसेबल कर देना है। ये दोस्तों यहाँ पर डिसेबल कर देना है। डिसेबल करने के बाद यहाँ पर आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद यहाँ पर आपको ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पर ये दूसरी सेटिंग आपकी पूरी हो जाएगी। दोस्तों मैं तीसरी सेटिंग पर आपको लेके चलता हूँ। तीसरी सेटिंग में आपको जो जाना है, यहाँ पर आपको कंट्रोल पैनल यहाँ नहीं, सर्विस में जाना है। दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको सेटिंग ओपन कर लेनी है रन बॉक्स में, सेटिंग सेटिंग यहाँ पर ओपन हो जाएगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो नीचे आ रहा है अपडेट एंड सिक्योरिटी, यहाँ पर जो आपको आ रहा है अपडेट एंड सिक्योरिटी, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो ये आ रहा है, यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पर आपको एडवांस ऑप्शन में जाना है। एडवांस ऑप्शन, एडवांस ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर आपको ये देख लेना है कि यहाँ पर ये ऑन हो रहा है या ऑफ। अगर ऑफ हो रहा है तो ठीक है, अगर कोई भी सेटिंग ऑन है तो इसे आपको ऑफ कर देनी है। दोस्तों आपका लैपटॉप या कंप्यूटर अपडेट नहीं होगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए धन-, धन्यवाद, शुक्रिया, आदाब।